हेलो दोस्तो नमस्कार काई कर नेस सेया बंदे में अपयुकर को से चाहते हों यहां पर उससे पहले जरूँ किना चाहूंगा कि एसे चानल में वीजिट किया है तो जरूँ सब्सक्राइब कर लेना साथ में पेल आइकन को हिट कर लेना तो ऐसे interesting video आप लोगों को हरोज देखने को मिल जाएंगे अभी की बात करो तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आने वाले 5 दिन में कौन-कौन सी चीजे हो सकती इससे related 5 बड़ी news आप लोगों को बताईए लिंक नीचे description box में इस वीडियो का दे दिया है आप चाओ तो free stock market classes इस channel को भी follow कर सकते हो लिंक नीचे description box में दे दिया है तो चले दोस्तो आज की इस वीडियो को start यहाँ पे कर लेते हैं तो दोस्तो कल के दिन की अगर सबसे बड़ी कोई बात यहाँ पे रहने वाली है तो वो एक बात यहाँ पे रहने वाली जहाँ पे सिर्फ इंडिया नहीं बलकि दुनिया के जितने भी देश यहाँ पे कोरोना के वज़े से यहाँ पे परिशान हो चुके उनकी नजर सिर्फ और सिर्फ एक country के उपर रहने वाली है और उसका नमे रशिया यह दोस्तों रशिया ने आप सभी लों को पता है दावा किया था कि उन्होंने कोरोना की जो वैक्सी ने वो यहाँ पे डेवलप की है find किये successfully जितने भी parameters के तुरू testing के तुरू उनको जाना पड़ता है वो उन्होंने successfully यहाँ पे अच्छू किये and यहाँ पे उन्होंने ये भी कहा था कि 10 August 10,8, 2020 को यहाँ पे वो उसका यहाँ पे कुछ ना कुछ बड़ा एलान करने वाले है तो यह आप ज़रू कह सकते हैं दोस्तों कल का दीन यह बहुत important रहने वाला है यहाँ पे रशिया ने जो vaccine से related क्या बाते कल यहाँ पे क्या चीज़े आने वाली है इससे related सारी लोगों की खबरे यहाँ मतलब रशिया के उपर यहाँ पे रहने वाला है रशिया all set to launch world's first COVID-19 vaccine next week मतलब यह बात करें इसी next week मतलब इसी दिन की यहाँ पे मंडे की दिन की यहाँ पे बात करें जहाँ पे हम लोगों कुछ ना कुछ जबरदस यहाँ चीज़ देखने को मिलने वाले है यहाँ पे आप देख सकते हैं hope they have tested it कि उन्हों ने यह सारी चीज़े चेक की होगी तो यह जबरदस हम लोगों को यहाँ पे लेखना है और उसी के साथ साथ रशिया ने यह भी कहा है कि वो register करने वाले world की first vaccine यहाँ पे 12th August को यह report से द्वारा यह news सामने आ रही है तो फिला actual में रशिया के और से हम लोगों को कोई भी यह news देखने को नहीं मिल रहे है तो officially यह जब news आएगी शायद से कल यहाँ पे हम लोगों को रशिया के और से उनके जो प्राइम मिनेस्टर है शायद से उनसे भी कुछ ना कुछ बड़ी खबरे सुनते हुए देखने को मिल सकते हैं कोविड से बढ़कर अभी कौन सी बड़ी news है उसी से वज़े से तो सारह यह खेल चल रहा है कि बाजार गिर रहा है बाजार जम्प कर रहा है तो definitely कल रशिया के उपर सभी लोगों की नजरे रहने वाले जो कि उन्होंने बड़ा दावा किया था और उसके लिए उन्होंने तारिक भी बताई थी कि 10 August को यहाँ पर बड़ा एलन शायद से कर पाएंगे हला कि अभी तक कोई भी अपडेट खासा यहाँ पर आ नहीं गया है कि यहाँ पर उनका next step यहाँ पर क्या रहेगा बट इतना भी मैं कह सकता हूँ आप लोगों ने कल European markets के उपर भी नजरे बना के रख लेनी चाहिए तो देख लेते कल रशिया इससे related क्या कोई announcement करता है या भी नी या फिर next date की कोई announcement करता है तो इसी से related सारी चल्चाए कल बाजर में यहाँ पर होने वाली है तो first news आप लोगों को यहाँ पर मैं बता दी यह रशिया से related यहाँ पर है जो की COVID की वैक्सिन से related बाते यहाँ पर सामने आते हुए हम लोगों को शायद से कल देखने को मिल सकता है तो यह थी सबसे पहली बात अभी हम लोग आ जाएंगे next कोई important बात है तो वो है वोड़ा phone idea किया यह दोस्तों वोड़ा phone idea का कल भवी तव्या शायद से हम लोगों को पता चल जाएगा court का मामला है आप सभी लोग पता है कभी कभी तारिक बढ़ती जाती है तो इसलिए मैंने word शायद use किया बट आप सभी लोग को पता है यहाँ पे वोड़ा phone idea के उपर या फिर आप कह सकते एरिटेल वोड़ा phone idea अवेटेड सुप्रीम कोड डिसीजन जो कि उनका जो पेमेंट है स्टाइगेट पेमेंट ऑफ एजर ड्यूस सो इसे रिलेटेड जो नेक्स्ट एरिंग थी हम लोगों को कल यहाँ पे दस ऑगस्ट की ही यहाँ पर बताई गी थी सो कल यहाँ पर क्या होने वाला है देखे कि शेरोल्डर्स ने तो कल का दिन जरूर जो सुप्रीम कोड की जो भी यहाँ पर जो उनकी सुनवाई रहेगी उसके उपर जरूर ध्यान देना चाहिए कि कल यहाँ पर वो क्या फेसला सुनाते बहुत कुछ यहाँ पर कल डिपेंड करने वाला है सिर्फ वोड़ाफोन अगर वोड़ाफोन आइडिया के साथ साथ आप लोगोंने नजर रखनी चाहिए भारती एरेटल के उपर एंड रिलाइंस इंडस्ट्री के उपर आप सभी लोगों को पता है कि इन कंपनीज में तेजी कब बन सकती है अगर वोड़ाफोन आइडिया के अगेंस में नहीं मिली तो हमारे पास एक ही option है कि हम लोगों को company बन करनी पड़ सकते 50,000 करोड एक time में कहा से देंगे कोई भी दुनिया की इतनी बड़ी company हो इतना payment नहीं कर सकती जो कि उन्होंने आपे कहा है तो उनका कहना यही था वोड़ाफोन आइडिया का कि हम लोगों को payment दिया है one time payment होना चाहिए मतलब जल से जल्द होना चाहिए या फिर इसको 10 साल 12 सार 15 साल 20-25 साल तक इसको defer करना चाहिए installment के form में लेना चाहिए हलाकि Supreme Court ने इससे related पहले ही बोल दिया था कि आगे के 15 से 20 साल किसने देखे है तो इससे हम लोग थोड़ा सा अंदाज लगा सकते कि से decision Vodafone Idea के against भी आ सकता है बट बहुत कुछ parameter भी चेक करने होंगे जो कि वो यहाँ पर court जरूर देख लेगा तो यहाँ पर इन companies के उपर आप लोगों ने नजरे रखनी है भारती एटल Reliance Industry अगर Vodafone Idea में कोई negative news आ जाती है उनके खिलाफ decision जाता है तो यहाँ पर rally देख ने को मिल सकती है और Reliance में शायद से गिरावट जादा होगी क्योंकि वो already higher level पे चल रहा है मतलब एक reason मिल गया कि चलो यहाँ पर गिर जाए हाला कि उससे company को इक तबाह नहीं हो जाएगी बट यहाँ पर गिरावट के लिए कारण मिल जाएगा so definitely कल यहाँ पर हम लोगों ने देखना है कि Vodafone Idea का जो Supreme Court का जो यहाँ पर डिशी जने AGR News से related वो यहाँ पर क्या हाता है तो पूरे बाजार का जो focus रहेगा वो vaccine के साथ-साथ, news के साथ-साथ इस खबर के उपर भी यहाँ पर रहने वाला है Vodafone Idea की बात करते तो जैसे मैंने का कि वो सिर्फ एक company नहीं है बहुत सारे companies के उपर भी आप लोगों ने नजरे रखनी है जैसे की IDFC First और उसी के साथ-साथ-साथ इंडसिंड बैंक Vodafone Idea को बहुत सारे लोगों ने exposure देखे रखा है, पैसा देखे रखा है, बट इंडसिंड बैंक का बहुत ज़्यादा पैसा Vodafone Idea में अठका हुआ है तो इसलिए कभी भी कोई भी decision Supreme Court का आएगा, वो Vodafone के favor में रहेगा, तो यहाँ पे भी Vodafone में भी rally आएगी, इंडसिंड बैंक में भी rally आएगी, अगर वो उसके against जाएगा तो इंडसिंड बैंक भी crash हो जाएगा, Vodafone Idea तो lower circuit लगना शुरू हो सकता है उसी के साथ साथ IDFC First के उपर भी focus रहता है, हला कि IDFC First नहीं ऐसा कभी नहीं बता है, कि उन्होंने Vodafone Idea को पैसा देखे रखा है, बट उन्होंने इंडरेकली यह कहा था, कि दो quarters पहले, कि हम लोगोंने 50% provisioning किये, ऐसे company से जिसका survival बहुत खतरे में है, हला कि उन्होंने कभ इंडरेकली इंपक्ट होते हुए देखने को मिलने वाले है, तो रिटेल निवे शकों को यह चीजे पता नहीं होती थी, तो उनको समझ में ही नहीं आता था कि ऐसा क्यों हो रहा है, वोड़फोन आइडिया से रिलेटेड कोई decision है, बट हमारे इंग स्टॉक्स में क्यों प आप एक हर कोई capital raising से related कामकाच कर रहे है, और आप सबी लोग पता है, दो बड़े QIP हम लोगों को बाजार में देखने को मिले है, वो है एक access bank का, आप सबी लोगों को पता है, और उसी के साथ-साथ HDFC limited का, बहुत ही जबरदस response भी हम लोगों को देखने को मिले है, floor price भी द adjustment रहते हैं, तो कल finally, access bank and HDFC से QIP से related जितने भी doubts थे, वो हम लोगो clear होते हैं, देखने को मिलेंगे, अगर current price से, हम लोगों को अगर ये all discount के उपर, अगर price decide हो जाता है, तो definitely उतना वो adjust करके share नीचे आता है, आप सबी लोगों को पता है, अगर उपर होता है, चांसे जो बह पहले मैंने दिखा है, वो भी index का stock है, भारती retail, Reliance, ये दोनों भी stocks index के stock है, तो कल के दीन के लिए, बाजार में हम लोगों को बहुत कुछ, यहाँ पे coverage देखने को मिलने वाल है, जो की बाजार में हल चले create कर सकता है, तो आप लोग देख सकते हैं, इन दोनों company से related, QIP से related कल board meeting है, जो कि हम लोग को final decision लेते हुए देखने को मिल सकता है, उसके बाद और एक index का stock, जिसका नमें Interglobe Aviation, Indigo आप सभी लोग को पता है, इन्होंने कहा था कि हमारे पास 6,500 करोड का cash है, हम लोग survive कर लेंगे, बट ये भी company की कल board meeting हम लोग को देखने को मिल रही है, और शायद से ये भी fund raising का plan यहाँ पर बना सकती है, तो बहुत ही गजब की news है, हम लोग कह सकते हैं, तो कल आप लोग ने Interglobe Aviation के उपर भी focus रखना चाहिए, हाला कि मैं already आप लोग को बता चुका हूँ, कि यहाँ पर इस stocks में हम लोग ने long term में निवेश किया था, अच्छा कमपनी जे 5,000, 7,000 से भी जादा कमपनी लिस्टेड है, तो ऐसे doubtful situation में हम लोग ने नहीं पढ़ना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है, तो definitely Indigo ये कमपनी में कोई कम तरता नहीं है, in fact अगर हम लोग देखा जाए तो इसकी monopoly भी अभी बन चुकी है, aviation sector में, और कोई कमपनी बची नहीं है, jet airways भी खतम हो गई, kingfisher भी खतम हो गई, spice jet अगर market की सब से देखे तो ना के बराबर है, so definitely हम लोग कह सकते हैं, Indigo ये एक ही बड़ी company हम लोग को फिलाल market में देखने को मिल रहे हैं, जो की aviation sector में काम कर रही है, और जिसके पास excess cash भी है, बट फिलाल इतना advantage होने क बावजूद हम लोग जरू कह सकते हैं, ये stock में शायद से गिरावट होने की chances और भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं, पिछले 5 दिन के अगर हम लोग बात करें, तो आप लोग देख सकते हैं, stock अभी भी हम लोग को धीमे धीमे करके नीचे जाते होई देखने को मिल रहा है, तो ये भी company की कल board of directors की meeting है, जहाँ पर fund raising से related strong decisions हो सकते हैं, तो indigo के उपर भी आप लोग ने नजरे जरूर बना के रखनी चाहिए, उसके बाद यहाँ पर आकरी company है, जो कि मैंने आपकी सामने open की है, जिसका नाम आप लोग यहाँ पर screen के उपर पढ़ सकते हैं, त्रिवे जी देखने को मिले, 19.59, मतलब 20% रफली पकड़ लेना इतनी jump देखने को मिले, 12 रुपया jump स्टॉक ने दिखा दिया, and suddenly jump, मतलब यहाँ पर कोई ख़बर है, तो yes दोस्तों, कल यहाँ पर मैं आप लोग को बताना चाहूँगा कि इनके भी board की meeting है, मतलब आप देख सकते क सबी बड़े companies के board की meeting है, 30E की भी board की meeting है, and यहाँ पर शायद से buyback का विचार किया जाएगा, मैं यह नहीं कहे रहाँ कि buyback लाने वाले हाला कि वो power board के पास रहते हैं, तो कल meeting इसी के लिए, कि buyback यहाँ पर लाना है भी या नहीं, so शायद से buyback लाँ सकते हैं, इन company के shareholder को यह confidence है, तो इसीलिए buyback लाने के announcement से पहले उन्होंने यहाँ पर जबरदस खरीदारी किये, and jump देखने को मिली है, हलाकि अगर वो buyback नहीं आद लाते हैं, cancel कर देते हैं, तो जितनी jump अभी देखने को मिली है, उतनी ही रफ्तार से तेजी से यह नीचे भी आ सकता है, so buyback हो यह नी, यह तो कल ही हम लोगों को पता चलेगा, so यह भी अगर लोगों ने क्या करना चाहिए, इसके उपर focus रखना चाहिए, मिडिया में इस company के बारे में बताने से लिए जो coverage रहेगा, वो कम हो सकता है, क्योंकि कल का पूरा दीन, vaccine से related, EJR Duce से related, जो Supreme Court की सुनवाई, य क्या रहेगी, and Indigo की board meeting का announcement क्या रहेगी, उसके उपर यहाँ पर रहने वाला है, so maximum जितने भी shares है, जो कि आपको मेरे यहाँ पर दिखा है, जिन से related, हम लोगों ने बात है की, वो हम लोगों को NSC की, मतलब index की में देखने को मिलते है, and index के stocks ही, बाजार को उपर नीचे कर स बढ़ जाते है, so I hope अशा करता है दोस्तों, आप लोगों को पता चल गया होगा कि कल का दिन कितना important रहने वाले है, कितने सारे updates यहाँ पर आने वाले है, तो इससे related आप लोगों को पहले ही मैंने आगा करके रख दिया है, so I hope अशा करता है, आपको यह वीडियो अच्छा अच्छा के लिए, बाइबाई